हेलो फ्रेंट्स मैं नेम इस वर्षा और आज हम बात करने वाले डेटा साइंस के बारे में तो डेटा साइंस एक इंटरडिसिप्नरी फिल्ड है जिसमें हम स्टाटिस्टिक्स और कम्पूडेशनल मेतर्स के साथ साथ दोमें स्पेसिफिक नॉलेज को यूज करके डेटा से मीनिफूल इंसाइट्स एक्स्ट्राइट करते हैं डेटा साइंस में सोचल मेडिया, सेंसर डेटा, फाइनाशियल ट्रांजेक्शन और मेडिकल रेकॉर्ड जैसे लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा पे कलेक्टिंग, प्रोसेसिंग, अनलाइजिंग और इंटर्पेटिंग कर सकते हैं डेटा साइंटिस्ट, पाइथन, आर जैसे प्रोग्रामिंग लाइज़ेस और नैचरल लाइज प्रोसेसिंग, मशिन लर्निंग, डेटा विज्वेलाइजेशन रैसी टेक्निक्स की कॉम्बिनेशन से डेटा से इंसाइट्स फाइंड करते हैं, पैटर्ण साइडिटिफाय कर सकते हैं और डिसीजन ले सकते हैं और इन इंसाइट्स को यूज करके हम नए प्रोड़क्स बना सकते हैं और एक्जिस्टिन सिस्टिम में इंप्रोग्मेंट ला सकते हैं अब हम बात करेंगे डेटा साइंस के हिस्ट्री के बारे में डेटा साइंस की जड़े कम्प्यूटर साइंस और स्टाटिस्टिक्स में है और इसका एविलूशन बैक टू दो मीड और 20th सेंचुरी में हम ट्रेस कर सकते हो इन 1960 और 1970 स्टाटिस्टिकल फिल्ड में डेटा अनलिसिस और मॉडलिंग में नई-ने टेक्निक्स डेवलप हुई जैसे की ताइंस सीरीज अनलिसिस, प्रेइशन अनलिसिस और उसी वाग कम्प्यूटर टेकनोलोजी में हुई प्रोग्रेस के वज़े से लार्ज वॉल्यूम अब डेटा को स्टोर करना और उस पे प्रोसेस करना हमें पॉसिबल हुआ इन 1980, डेटा साइंस ट्रॉम बीएं टू इमर्ज और इसका यूज स्टाटिस्टिक्स, कम्प्यूटर साइंस और डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज के इंटर सेक्शन को डिस्क्राइब करने के लिए किया गया था इन 1990, डेटा साइंस में प्रोग्रेस होती गई जिसे जिसे इंटरनेट और राइस ओफ डिजिटल डेटा से डेटा अनलाइजिंग और मॉडलिंग में अपोर्टिनेटिस क्रियेट हुई इन अर्ली 2000, मशीन डेटा सेट्स के अवीलेबिलिटि से डेटा साइंस में प्रोग्रेस हुई और बिग डेटा अनलीटिक्स की शुरवात हुई जिसमें हम large data sets पे analyzing और processing करके data से meaningful insights find कर सकते हैं जिसमें हम data से meaningful insights extract कर सकते हैं तो अब हम बात करेंगे data science के types के बारे में There are four types of data descriptive data science, diagnostic data science, prescriptive data science और predictive data science तो सबसे पहले हम बात करेंगे Prescriptive data science तो prescriptive data science में हम historical data को analyze करके उसमें से hidden patterns और trends को identify करते हैं और past में क्या हुआ और हम उसे कैसे improve कर सकते हैं इसकी study हम descriptive data science में करते हैं Next is diagnostic data science Diagnostic data science में हम specific issue का cause identify करते हैं और factors identify करते हैं और उन्हें understand करते हैं कि जिसके वज़े से हमें वो problem आ रही है तो prescriptive data science में हम specific outcome को achieve करने के लिए best course of actions को identify करते हैं Next is predictive data science predictive data science में हम machine learning और statistical models को use करके data से in predictive data science हम statistical models और machine learning यूज़ करके future events को predict करते हैं Next is applications तो data science की मदद से हम data को analyze करके उसमें से meaningful insights find कर सकते हैं और informed decisions ले सकते हैं data science की मदद से हम efficiency और productivity में improvement ला सकते हैं Organizations data science की मदद से customer data को analyze करके customer और उनकी product और services की needs को understand कर सकते हैं In 2022, the global data science platform market is 74.65 billion dollar तो ऐसी और informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को like, share और subscribe करें तो मिलते ले इन next video कर दो